Mann Sundar सभी घर वाले रूही के लिए शांति पूजा करते हैं। इधर रूही अग्नि के मुंह से सच्चाई निकालना चाहती है सबके सामने। अग्नि रूही के कमरे में जाती है, सोचती है यही सही मौका है नाहर को पाने का। अभी नाहर को कंधे की जरूरत है, वह कंधा मैं बनूंगी। अग्नि नाहर को कहती है रूही कितनी अच्छी थी, उसे जाने का मुझे भी दुख है, लेकिन होनी को कौन टाल सकता है। नाहर सभी लोग तुम्हारा नीचे इंतजार कर रहे हैं। नाहर नीचे जाता है। इधर अग्नि सोचती है अब सब कुछ मेरा होगा, यह बेड, यह अलमारी, इसमें रखी सारी चीजें मेरी पसंद की होगी और रूही का एक भी याद इस घर में नहीं रहेगी। अग्नि रूही का कपड़ा निकाल कर फेंकने लगती है। तभी रूही भूत बनकर डराने लगती है, लाइट ऑन ऑफ करने लगती है। अग्नि डर जाती है, फिर अपने आप को संभालती कहती है भूत कुछ नहीं होता। तभी कहती तभी रूही कहती है अग्नि जिस तरह तुमने मुझे तरपाया है उसी तरह मैं भी तुम्हें तरपाऊंगी, मेरे कपड़े को हाथ भी मत लगाना और कभी मेरे और नाहर जी के बीच में आने की कोशिश भी मत करना। अग्नि डरकर चिल्लाने लगती है। सभी लोग घबरा जाते हैं, अग्नि के पास जाते हैं, कहते हैं क्या हुआ अग्नि, इतनी परेशान क्यों हो? अग्नि के मुंह से डर के मारे आवाज नहीं निकलती, कहती है रूही की आत्मा यही है, ये लाइट कैसे टिमटिमा रही है। सभी लोग कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है अग्नि, कुछ आराम कर लो। फिर दादी कहती है जीते जी रूही ने घर वाले को परेशान किया, मरने के बाद भी सबको परेशान कर रही है। नाहर को गुस्सा आ जाता है, कहती है बस कीजिए दादी, जीते जी कभी आपने रूही को अपना समझा ही नहीं, अब मरने के बाद तो कम से कम शांति से रहने दीजिए। सभी लोग शांति पूजा करने के लिए बैठते हैं। तभी नाहर जूही को फोन करता है, लेकिन फोन दादी उठा लेती है, सब कुछ जान लेती है, फिर भी दादू को कुछ नहीं बताती। इधर सभी लोग शांति पूजा करते हैं। उधर रूही अग्नि को डराती है, पानी के गिलास में रंग मिला देती है। अग्नि जब पानी पीने जाती है तो खून समझकर डर जाती है। फिर अग्नि आती है, कहती है कुछ भी नहीं है। फिर अग्नि आती है, कहती है कुछ भी नहीं, यहाँ सिर्फ पानी है। इधर दादू को रूही की बहुत याद आती है और रूही की मनपसंद सब्जी रूही के लिए लेकर जाते हैं। रूही दादू को देख लेती है, उसे अंदर नहीं जाने देती, बाहर से ही दादू से बात करके दादू को घर भेज देती है। इधर इंस्पेक्टर रूही का केस बंद करना चाहता है, लेकिन नाहर ऐसा नहीं करने देता, कहता है यही अंतिम प्रयास है, इसे मैं नहीं छोड़ सकता। इधर नाहर की दादी अग्नि की शादी नाहर से कराना चाहती है। सोनी आंटी को कहती है नाहर को तुम्हें मनाना होगा, नहीं तो नाहर पता नहीं कब सदमे से बाहर आएगा। इधर जूही और दादी घर पे आते हैं, दादू देख लेते हैं, पूछते हैं पूजा अच्छा से हो गया? दादी कहती है बहुत अच्छे से हुआ। फिर दादू कहते हैं अब सब कुछ ठीक हो जाएगा, पिंकू का तलाक भी रुक जाएगा, मेरी रूही से बात हो गई है, मेरी रूही से बात हो गई है। जूही कुछ समझ नहीं पाती, उसे लगता है कि यह दादू का बहम है। इधर सभी लोग नाहर को सदमे से निकालने के लिए अग्नि से शादी करने के लिए नाहर को मजबूर करते हैं। उधर रूही सबके सामने अग्नि के मुंह से सच उगलवाना चाहती है। आने वाला एपिसोड बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। रूही जैसे जैसे अग्नि को डराएगी, घर वालों का विश्वास अग्नि पर से कम होता जाएगा। ऐसे ही और अपडेट के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।